हलो एवरिवन, विल्कम बैक टो मैं चैनल सिंपल और टेस्टी मिठे खाने की रिस्पी मैं आज आपके साथ शेर करूंगी आप एंड तक ज़रूर देखिए सौथ इंडिया में इसे मिठे खाना कहते हैं, नार्थ इंडिया में जर्दा चलिए जर्दा बनाना स्टार्ट करेंगे, इसके लिए सबसे पहले ग्यास पे पानी रखेंगे और इसे बैल्ड करेंगे देखिए पानी बैल्ड हो रहा है, अब हम इसमें दालेंगे बासमती राइस बासमती राइस को मैंने, अच्छे से धोनी के बाद आदा घंटा बिखने के लिए छोड़ दिया था, अब इसे पानी से निकाल कर बैल्ल होते हुए पानी में दालेंगे, चाफल को दालेंगे, बैल्ल होते हुए पानी में, और पानी की तरीखे से इसे भी पकाएंगे अच्छा आपको एक बात और बता दें आप बासमाती चावल जो भी रिस्पी में यूज़ करें जैसे के पुलाओ, तहरी, बिर्यानी या फिर जर्दा उसे आदगंटे पहले जरूर भिगा दीजिए तब ही आपको इसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा देखिए, ये तकरीबन 60% तक पक चुका है आप चाहे तो इस तरीखे से फिंगर से भी इसे चेक कर सकते हैं इसे और थोड़ी दिर हम पकाएंगे चावल पकाने का पूरा प्रासेस हम हाई फ्लेम पर ही करेंगे अगर लो फ्लेम पर करेंगे तो चावल का दाना पानी को सोक कर मोटा हो जाएगा इसलिए हम हाई फ्लेम पर ही इसे पकाएंगे देखिए, ये 95% तक पक चुका है अब हम ग्यास की फ्लेम को बन करेंगे चावल में से पानी को निकाल देंगे इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए इसे मैंने छन्नी में दाल कर सारा पानी निकाल दिया है अब इसपे लिड लगाएंगे लो फ्लेम पर 30 सेकंड तक इसे छोड़ देंगे 30 सेकंड में यह अच्छे से दम हो जाएगा 30 सेकंड हो चुके हैं अब हम ग्यास की फ्लेम को बन करेंगे ग्यास की फ्लेम बन करने के बाद और 30 सेकंड तक इसी तरीखे से छोड़ देंगे 30 सेकंड के बाद हम चेक करेंगे के चावल अच्छे से दम हो जाएगा देखिए चावल तो अच्छे से पक चुका है अगर आपके चावल में थोड़ी सी कनी रहे गई हो तो उसे लो फ्लेम पर और 30 सेकंड तक रखेंगे तो वो अच्छे से दम हो जाएगा अब इसमें दालेंगे फूट कलर, फूट कलर को मैंने दूद में भिगाओ के रख दिया था ग्यास की फिलेप आफ रख कर ही हम ये सारा प्रासेस करेंगे अब हम इसमें दालेंगे शुगर हजबे ज़रूरत हम इसमें शुगर अट करेंगे अगर आप शुगर नहीं दालना चाहे तो ये रिस्पी गूर से भी बना सकते है चलिए अब हम इसे हलके से मिक्स करेंगे बहुत तेजी से मिक्स नहीं करना है वरना चावल के दाने तूट जाएंगे बिल्कुल हलके हलके इसे मिक्स करेंगे आप तो ये रिस्पी कई बार बनाये होंगे लेकिन एक बार आप मेरे स्टाइल से भी बना कर जरूर देखिए फिर हमें कमेंट बाक्स में बताइए ये रिस्पी आपको कैसी लगी अकर पसंद आई हो तो मेरे वीडियोस को लाइक जरूर करिए बिना सब्सक्राइब किये देख रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए फ्यामली और फ्रेंड्स को भी शेर कर दीजिए साथ में बेल बटन भी प्रेस कीजिए ताके मेरे मज़ेदार रिस्पीस आप तक आसानी से पहुँच जाए देखिए ये तो अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसमें दालेंगे तीन हरी इलाइची का पौडर ग्यास की फ्लेम आफ रख कर ही हम ये सारा प्रासेस कर रहे हैं अब हम इसमें दालेंगे वन टीजपून देशी घी देशी घी दालने के बाद इसे दुबारा से मिक्स करेंगे ग्यास की फ्लेम को आफ रख कर ही हम ये सारा प्रासेस करेंगे देखिए चावल की गर्मी से शुगर काफी हद तक मेल्ट हो चुकी है देखिए ये तो अच्छे से मिक्स हो गया है लेकिन आपको लग रहा होगा कि इसमें कुछ दाने वाइट रहे गए लेकिन कोई बात नहीं जब हम इसे पकाएंगे तो सारा कलर इक्वल हो जाएगा दूद को मैंने पहले से पका कर गाड़ा करके रख लिया है अब हम इसमें दालेंगे अगर आपके पास दूद पकाने के लिए टाइम नहीं हो तो आप मार्केट का खोवा भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन खोवे में थोड़ा सा दूद दाल कर उसे हलका से पतला कर लीजिए फिर इसमें दाल दीजिए खोवा दालने के बाद आप इसमें दालेंगे कुछ कटे हुए ड्राइफ रूट्स फाइनली चॉप बादाम दालेंगे अब हम इसमें दालेंगे किश्मिश किश्मिश दालने के बाद अब दालेंगे फाइनली चॉप काजू ड्राइफ रूट्स आप अपनी चाइस के हिसाब से कम या फिर जादा कर सकते हैं चलिए अब हम इस पे लिड लगाएंगे और ग्यास की फ्लेम को आन करेंगे तकरीबन 30 से 40 सेकंड तक इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे हाई फ्लेम पर इसे पकते हुए 30 सेकंड हो चुके हैं अब हम इसकी लिड निकालेंगे इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हाई फ्लेम पर एक मिनेट और पकाएंगे अगर चावल को शुगर में ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो चावल हाड हो जाएंगे इसलिए हम सर्फ एक मिनिट ही इसे पकाएंगे हाई फ्लेम पर इसे पकते हुए एक मिनिट हो चुके हैं अब हम ग्यास की फ्लेम को बन करेंगे एक बार और इसे मिक्स कर लेंगे देखिए अभी तो ये गिला लग रहा है लेकिन इसे हम ढखकर आदे घंटे के लिए छोड़ देंगे चावल सारे दूद को और पानी को सोकर बिल्कुल सूखा हो जाएगा आदा घंटा हो चुका है देखिए चावल दूद को और शुगर को अच्छे से अबजाब कर चुका है अब हम इसे हलके हाथों मिक्स करेंगे और डिशॉट कर लेंगे ये थंडा होने के बाद और भी खिला खिला हो जाएगा आप इस रिस्पी को एक बार जरूर ट्रै कीजिए चलिए फिर मिलते हैं कोई मज़दार रिस्पी के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए दीजिए अजाज़त बाई